इस तरह से अंडा करी बनाएँगे तो प्लेट के साथ साथ उंगलियाँ भी चाटेंगे। नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। तो यहाँ पर हम बारह अंडा को पहले उबाल लिए हैं, उबाल कर छील लिए हैं। अब मैं इसे फ्राई करूँगी। तो मैं एक कढ़ाई ली हूँ, इसमें सरसों का तेल डाली हूँ, उसमें अंडा को डाल दी हूँ। अंडा को फ्राई करने के लिए अंडा को चलाते रहना है, जिससे कि अंडा जले नहीं नीचे से। इस तरह से चलाते रहिए। अंडा लगभग फ्राई हो चला है। तो वह अंडा को निकाल लिए कढ़ाई से और उसी तेल में अब हम आधा चम्मच जीरा का फ़ोरन डाले हैं और ये हम मसाला डाले हैं। मसाला में है आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच काली मिर्च का पाउडर, आधा चम्मच जीरा पाउडर, एक चम्मच लहसुन का पेस्ट और स्वाद अनुसार नमक डालकर हम इसको अच्छी तरह से चला दे रहे हैं, जिससे कि मसाला जले नहीं, अच्छी तरह से भुना जाए। मसाला को चलाते रहना है जब तक जब तक कि मसाला से तेल नहीं छोड़े। इस तरह से मसाला को चलाते रहिए। मसाला भुना गया है तो चार मीडियम साइज़ का प्याज मैं पहले ही उबाल ली थी पानी में, मैं इसको उसमें डाल दी हूँ और डालकर मैं अच्छी तरह से चला दे रही हूँ। थोड़ा सा प्याज को भूनना है जिससे कि इसका कच्चापन चला जाए। अब मैं इसमें हल्का सा पानी डाली हूँ और अंडा को डाल दी हूँ। अंडा करी बनकर तैयार है, बहुत ही स्वादिष्ट सर्व करने के लिए। अगर आप वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।